हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और दोस्तों आज हम बात करेंगे इंजेक्शन सीकोन के बारे में कि किस कंपनी का प्रोडक्ट है, पशुओं में किस किस कंडीशन में आप इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं, पशुओं में इस इंजेक्शन को देने की डोज क्या है। तो दोस्तों इंजेक्शन सीकोन के रिगार्डिंग पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो दोस्त मेरे चैनल पर नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इंजेक्शन सीकोन जीनस रेमेडीज़ कंपनी का एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। दोस्तों जब कभी भी आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशुओं में करेंगे तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आपको इस इंजेक्शन के पशुओं में देखने को मिलते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात अगर हम इस इंजेक्शन के कंटेंट की करें तो इस इंजेक्शन में जो कंटेंट डाला गया है वो है gentamicin सल्फेट। दोस्तों gentamicin सल्फेट एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है जो कि पशुओं में ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया दोनों बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने का काम करता है। दोस्तों अब बात अगर हम इस इंजेक्शन की कंपोजिशन की करें तो दोस्तों ईच टू एम एल में gentamicin सल्फेट इस इंजेक्शन में फोर्टी एम जी इसमें डाला गया है। इसमें मिथाइल पैराबिन है जो कि इसमें zero point one eight percent weight by volume इसमें डाला गया है। इसमें प्रोपाइल पैराबिन है जो कि इसमें zero point zero two percent weight by volume इसमें डाला गया है। दोस्तों अब बात करते हैं कि किस किस कंडीशन में आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों अगर पशु में रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट का अगर इन्फेक्शन पशु में हुआ है, पशु में न्यूमोनिया कंडीशन है, या पशु में ब्रोंको न्यूमोनिया का केस है, या पशु में ड्रेंचिंग न्यूमोनिया की अगर कंडीशन है जिसमें कि पशु में हाई टेम्परेचर है, पशु को सांस लेने में दिक्कत आ रही है, पशु में नेजल डिस्चार्ज हो रहा है, पशु की सांस लेते समय स्नोरिंग साउंड अगर आ रही है, तो उस कंडीशन में चॉइस ड्रग के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में यूरिनरी ट्रैक्ट का अगर इन्फेक्शन हो गया है कि पशु के यूरेथ्रा या यूरिनरी ब्लैडर में अगर स्वेलिंग आ गई है, पशु रुक रुक के पेशाब कर रहा है, पशु को पेशाब करने में दिक्कत हो रही है, तो उस कंडीशन में भी चॉइस ड्रग के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में इंट्रा यूट्राइन अगर इन्फेक्शन पशु में हुआ है, पशु में मेट्राइटिस का केस है या सर्विसाइटिस कंडीशन है पशु में, या एंडोमेट्राइटिस का केस है, या पशु की बच्चादानी में पस पड़ गई है, पायोमेट्रा का केस है, तो उस कंडीशन में भी चॉइस ड्रग के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पशु में किसी अननोन ओरिजिन की वजह से अगर पशु में पायरेक्सिया की दिक्कत है, पशु में बुखार है या रुक रुक के अगर पशु में बुखार आ रहा है, तो उस कंडीशन में भी चॉइस ड्रग के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में किसी भी तरह का अगर वायरल इन्फेक्शन पशु में हुआ है, पशु में एफएमडी का केस है या एलएसडी का केस है पशु में, तो उस कंडीशन में भी सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने के लिए आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं। दोस्तों इंजेक्शन gentamicin सल्फेट का यूज़ लगभग सभी जानवरों में, रूमिनेंट एनिमल के अलावा डॉग कैट के केस में भी और इवन पोल्ट्री के केस में भी आप इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अब बात अगर हम इस इंजेक्शन के पशुओं में रूट की करें तो दोस्तों इंट्रामस्कुलर, इंट्रावीनस और सबकट तीनों रूट से आप इस इंजेक्शन का यूज़ पशु में कर सकते हैं।
दोस्तों, इसके अलावा इस इंजेक्शन की पशुओं में डोज की अगर हम बात करें तो दोस्तों 25 केजी बॉडी वेट के ऊपर एक एमएल के हिसाब से आप इस तरह से इस इंजेक्शन का यूज़ लगभग सभी जानवरों में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पोल्ट्री के केस में 0.05 से 0.1 ml पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से आप इस तरह से पोल्ट्री के केस में इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों injection gentamicin सल्फेट एक प्रेगनेंसी सेफ इंजेक्शन है और गाभिन पशुओं में भी आप इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस इंजेक्शन का यूज़ पशुओं में करने के बाद कम से कम सात दिन आप उस पशु के मिल्क का यूज़ नहीं कर सकते और कम से कम 28 दिन आप उस पशु के मीट का यूज़ नहीं कर सकते। तो I hope दोस्तों कि आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नए टॉपिक और उसकी फुल इन्फॉर्मेशन के साथ।